देखिए Class-10th की Exercise-7.3 का क्वेश्चन नंबर जो फर्स्ट है उसमें हमें जो है ट्रायंगल के तीनों वर्टिसेस के कोऑर्डिनेट्स हमारे पास यहाँ पर गिवन हैं। इन, अ, तीनों पॉइंट से हमें क्या करना है, एक ट्रायंगल का एरिया फाइंड करना है। ठीक है, देखिए जब भी ट्रायंगल का एरिया फाइंड करना होता है और तीन पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट हमारे पास हों जो पॉइंट्स ट्रायंगल बना रहे हैं, तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले एक्स वन लिख लेते हैं। एक्स वन कितना है हमारे पास टू, उसके बाद एक्स टू लिख लेते हैं, एक्स टू कितना है माइनस वन, और फिर उसके बाद एक्स थ्री, एक्स थ्री कितना है टू। ठीक है, अब वाई वन कितना है आपके पास थ्री, और वाई टू आपके पास कितना है ज़ीरो, और वाई थ्री आपके पास कितना हो जाएगा माइनस फोर। अब आपको ट्राइंगल का एरिया निकालना है, तो the area of triangle, the area of triangle equal to, इसके लिए फॉर्मूला होता है half into x one y two minus y three plus x two into y one minus sorry y three minus y one plus x three into y one minus y two. ठीक है, तो अब आप क्या करेंगे, यहाँ पर हाफ इंटू एक्स वन आपके पास कितना है टू, और वाई टू आपके पास कितना है ज़ीरो माइनस वाई थ्री आपके पास है माइनस फोर, तो माइनस यहाँ पर भी और माइनस की वैल्यू में भी, तो प्लस फोर हो जाएगा, प्लस एक्स टू आपके पास है माइनस वन और वाई थ्री आपके पास है माइनस फोर और माइनस वाई वन आपके पास कितना है थ्री। ठीक है, और प्लस एक्स थ्री आपके पास कितना है टू और वाई वन आपके पास है थ्री और माइनस वाई टू आपके पास है ज़ीरो। ठीक है, तो अब आपको क्या करना है, हाफ ऐसी रखें आप, तो टू मल्टीप्लाई कितना आ जाएगा फोर। अब यहाँ पर अगर ब्रैकेट से पहले प्लस का साइन होता है तो उसको और, अ, हमें ब्रैकेट ओपन करना होता है तो अंदर का साइन चेंज नहीं होता, यानी माइनस वन आ जाएगा यहाँ पर, और मल्टीप्लाई माइनस माइनस ऐड हो जाएंगे, साइन माइनस का आ जाता है माइनस सेवन और प्लस टू मल्टीप्लाई थ्री में से ज़ीरो माइनस होगा थ्री आ जाएगा। ठीक है, तो वन अपॉइंट टू ऐसे ही रहा, टू फोर ज़ा एट और माइनस माइनस की मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस हो जाएगा, वन सेवन ज़ा सेवन और प्लस टू थ्री ज़ा कितने होते हैं सिक्स। ठीक है, तो हाफ और यहाँ पर एट और सिक्स कितने हो जाएंगे फोर्टीन, फोर्टीन और सेवन कितना हो जाता है ट्वेंटी वन। जब आप इसको आगे सोल्व करेंगे तो हाफ मल्टीप्लाई ट्वेंटी वन और ट्वेंटी वन से, अ, ये आ जाएगा ट्वेंटी वन अपॉइंट टू, और जब इसको आप, अ, डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा टेन पॉइंट फाइव यूनिट स्क्वायर। ठीक है, एरिया निकाला है तो यूनिट के ऊपर पावर टू लगानी पड़ेगी। ठीक है, तो ये जो है इसका आंसर हो जाएगा। ठीक, अब जो इसका सेकंड पार्ट है उसको भी देख लेते हैं। अब उसके लिए भी सबसे पहले आप एक्स वन लिख लें, यानी कि माइनस फाइव, एक्स टू कितना हो जाएगा थ्री और एक्स थ्री कितना हो जाएगा फाइव, और वाई वन की बात करते हैं तो माइनस वन है, वाई टू आपके पास है माइनस फाइव और वाई थ्री आपके पास है टू, ठीक है। तो the area of triangle, the area of triangle equal to half into x one into Y two minus Y three plus x two into Y three minus Y one plus x three into Y one minus Y two, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, इसकी वैल्यू रखेंगे तो हाफ इंटू एक्स वन कितना है माइनस फाइव और multi into into Y two कितना है आपके पास माइनस फाइव और माइनस वाई थ्री कितना था टू प्लस एक्स टू आपके पास कितना है थ्री और वाई थ्री आपके पास है टू माइनस वाई वन आपके पास है माइनस वन, तो माइनस यहाँ पर भी है, माइनस की वैल्यू में भी तो प्लस वन हो जाएगा और प्लस एक्स थ्री की अगर हम बात करते हैं तो फाइव और वाई वन कितना है माइनस वन और माइनस वाई टू आपके पास कितना है माइनस फाइव, तो माइनस यहाँ पर भी है, माइनस इसकी वैल्यू में भी तो प्लस फाइव हो जाएगा बोलो। तो हाफ इंटू माइनस फाइव और multiply minus seven plus three multiply two और वन कितना हो जाएगा थ्री और प्लस फाइव और मल्टीप्लाई कितना आ जाएगा फोर, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा हाफ और यहाँ पर अगर हम देखते हैं minus minus plus five seven ज़ा थर्टी फाइव और प्लस थ्री थ्री ज़ा नाइन और प्लस फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ठीक है। तो अगर हम आगे देखते हैं इस क्वेश्चन को तो ये आ जाएगा हाफ और जब इनको ऐड करेंगे तो ट्वेंटी और thirty five fifty five, fifty five और नाइन जो होते हैं वो कितने होते हैं सिक्सटी फोर, तो ये आ जाएगा हाफ और मल्टीप्लाई सिक्सटी फोर तो टू थ्री ज़ा सिक्स टू टू ज़ा फोर, तो कितना आ जाएगा थर्टी टू यूनिट, यूनिट स्क्वायर, ये इसका आंसर आ जाएगा।